क्लास टेंथ इस वीडियो के अंदर हम करेंगे real number chapter number first है ये आपका, इसकी Theorem 1.3। इसके अंदर हमें प्रूव करना है कि √2 कैसा नंबर होता है, इरेशनल, ये चीज़ प्रूव करके दिखाइए। तो वैसे तो हमें पता है कि रूट के अंदर अगर कोई प्राइम नंबर दे रखा हो तो वो इरेशनल ही होता है। तो इसको हमें प्रूव कैसे करना होता है, इसके अंदर हम कॉन्ट्राडिक्शन मेथड लगाते हैं। तो कॉन्ट्राडिक्शन मेथड क्या होता है उसको आप ध्यान से समझ लेना कि अगर हमने सीख लिया √2 को इरेशनल नंबर प्रूव करना, तो हम √3 का भी ऐसे ही करते हैं, फिर √5 का भी, √7, √11, कोई भी नंबर अगर आपके पास आ जाता है उसको आप सेम ही मेथड से प्रूव करोगे। तो ध्यान से इसको समझते रहना। तो सबसे पहले इसके अंदर हम क्या करते हैं, कॉन्ट्राडिक्शन मेथड के अंदर हम इसके अंदर गलत चीज मानकर चलते हैं, मीन्स अपनी ही बात को बाद में जाकर हम झुटला देते हैं और गलती मान लेते हैं, एक तरीके से ये कह सकते हो। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, √2 को रेशनल नंबर मान के चलते हैं। कॉन्ट्राडिक्शन मेथड यही होता है। तो हम इसके अंदर लिखेंगे by using contradiction method, contradiction method, ठीक है। कॉन्ट्राडिक्शन मेथड के अंदर क्या होता है कि हम एज्यूम कर लेते हैं, लेट अस एज्यूम के √2 कैसा नंबर है, rational number. If possible that root two is a rational number, ठीक है। और जब कोई रेशनल नंबर होता है तो रेशनल नंबर का मतलब यह है कि उसकी पी अपॉन क्यू की फॉर्म हो सकती है। तो आप लिख दोगे √2 इक्वल टू क्या हो जाएगा, पी अपॉन क्यू, जहां पर पी और क्यू क्या है, पी एंड क्यू हमने माने हैं को प्राइम्स, आर को प्राइम्स। को प्राइम क्या होते हैं, को प्राइम वो नंबर होते हैं जिनका हम एच सी एफ निकालें तो एच सी एफ हमेशा कितना आता है, 1, ठीक है। इसका मतलब यह है कि पी और क्यू जो है ये सिंपलेस्ट फॉर्म लिखी हुई है, अगर हम इसको आगे काटना चाहेंगे तो कटेगी नहीं। जैसे अगर आपके पास कहीं पर ऐसे लिखा हुआ हो फोर अपॉन एट, तो ये सिंपलेस्ट फॉर्म नहीं है, इसको हम कैंसिल कर सकते हैं, फोर वन जा फोर एंड फोर टू जा एट। अब ये जो वन अपॉन टू आएगा ये सिंपलेस्ट फॉर्म है। तो यहाँ पर ऐसे कोई नंबर है को प्राइम जिनका एच सी एफ कितना है, 1। जैसे 1 और 2 का अब आप किसी भी सेम नंबर से नहीं काट सकते 1 के अलावा, ठीक है। आ, जैसे कि, अगर मैं एक नंबर लूँ फिफ्टीन और सिक्सटीन, तो ये दोनों भी आपस में कैसे हैं, ये को प्राइम है। जब भी दो लगातार नंबर होते हैं ना, टू कंजिक्यूटिव नंबर्स हमेशा ही को प्राइम होते हैं। ये बात भी आप लिख सकते हो कि two consecutive numbers are always co prime numbers, ठीक है। और लेकिन एक कंडीशन यहाँ पर यह है कि क्यू की वैल्यू हम क्या नहीं ले रहे हैं, क्यू की वैल्यू जीरो नहीं ले सकते, ठीक है, क्योंकि डिनोमिनेटर में जीरो लेने पर क्या हो जाता है, वो नॉट डिफाइंड हो जाता है।
अब आगे देखो, उसके बाद क्या करना है आपको, इसके अंदर करनी है स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। जैसे मैं बता रहा हूँ बिल्कुल ध्यान से समझते रहना, क्योंकि अगर इसको समझ लिया तो बाकी के सारे के सारे जितने भी नंबर होंगे वो सेम ही तरीके से होंगे। स्क्वायरिंग बोथ साइड करने का मतलब है कि √2 का स्क्वायर करना है और इधर p अपॉन क्यू का भी क्या करना है, स्क्वायर करना है। तो √2 का स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा, 2 आ जाएगा। भाई √2 के स्क्वायर का मतलब क्या है, √2 के स्क्वायर का मतलब है √2 मल्टीप्लाई √2, मतलब कि रूट फोर, और फोर किसका होता है, फोर टू का रूट होता है। या फिर आप इसी को ऐसे लिख सकते हो कि रूट के अंदर टू इंटू टू, जिसके पेयर बन जाते हैं वो बाहर आ जाता है। रूट फोर को भी अगर आप लिखना चाहो तो ऐसे लिखोगे ना, रूट फोर को क्या लिख सकते हैं, टू इंटू टू, और जिसके पेयर बन जाते हैं वो बाहर आ जाता है। या फिर कई बच्चे क्या है, इस रूट से इस स्क्वायर को कैंसिल करते हैं, तो ये √2 का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू इक्वल टू में P square upon Q square. ठीक है, अब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन से क्यू स्क्वायर को इधर भेज दो और टू को इधर ले आओ। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर रहे हैं अब यहाँ पर, क्यू स्क्वायर को इधर भेज रहे हैं और टू को लेकर आ रहे हैं इधर, तो ये हो जाएगा Q square equal to P square upon two. ठीक है, अब यहां से आप एक बात लिख सकते हो, here P square is divisible by two, P square is divisible by two. P square जो है उसको कौन डिवाइड कर रहा है, two. Then P is also divisible by two, तो पी को भी कौन डिवाइड कर रहा होगा, पी को भी टू ही डिवाइड कर रहा होगा। पिछली वाली वीडियो में मैंने इंट्रोडक्शन में ये चीज़ बताई थी, अगर किसी बच्चे ने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस चीज़ को यहाँ पर समझ लो। P square is divisible by two, P की जगह पर कोई नंबर मान लेते हैं, जैसे आ, मैंने मान लिया फोर, तो फोर के स्क्वायर को अगर टू डिवाइड कर देता है, फोर का स्क्वायर मतलब क्या है, फोर का स्क्वायर है सिक्सटीन, अगर सिक्सटीन को टू डिवाइड कर देता है तो इसका मतलब क्या वो फोर को डिवाइड नहीं कर पाएगा। पी स्क्वायर क्या है, पी स्क्वायर का मतलब है फोर का स्क्वायर, तो पी की जगह पर क्या हो गया फोर। अगर फोर के स्क्वायर को टू डिवाइड कर देगा तो फोर को भी तो डिवाइड कर देगा ना टू, बस सिंपल सी ये बात है। तो इसका मतलब P is also divisible by two का मतलब ये है कि हम लिख सकते हैं P को कौन डिवाइड कर रहा है, टू डिवाइड कर रहा है, और P को डिवाइड करके टू से कोई नंबर आ रहा होगा, उस नंबर को आप कुछ भी मान सकते हो। जैसे मैंने वो नंबर क्या मान लिया, आर मान लिया। ठीक है, जैसे यहाँ पर ये पी क्यू माने ना, इसकी जगह पर आप ए बी भी मान सकते हो। जैसे यहाँ पर मैंने ये आर माना है, आप कुछ भी मान सकते हो, ए बी सी डी जो भी मानना चाहो। P upon two equal to R आ गया, तो अगर मैं यहाँ से P की वैल्यू निकालना चाहूँ तो P की वैल्यू क्या हो जाएगी, इस टू को भेज देंगे इधर मल्टीप्लीकेशन में, P की वैल्यू हो जाएगी टू आर। यहाँ तक का समझ गए। अब ये जो P की वैल्यू टू आर है इसको हम पुट करेंगे इस वाली इक्वेशन में, इस इक्वेशन को मान लेते हैं हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट। इसके अंदर हम क्या प्रूव कर रहे हैं, हमने देखो यहाँ पर एक बात कही है कि P और Q कैसे नंबर हैं, को प्राइम, मतलब उनको बस वन काट सकता है। लेकिन अब धीरे धीरे हम यहाँ पर ये चीज प्रूव करने वाले हैं कि P जो है उसको टू भी डिवाइड कर देगा, तो ये बात हमारी जो है वो गलत साबित हो जाएगी, फिर हम वहां पर कॉन्ट्राडिक्शन मेथड लिख देंगे। ध्यान से समझो, चलो आगे। अब इसके बाद का इधर देखो, अब क्या कर रहे हैं हम, हम लिखेंगे put p equal to two r in equation first. First equation के अंदर हम रखते हैं वैल्यू, तो Q square equal to P की जगह पर क्या रख देंगे, चलो पहले लिख देता हूं मैं P square upon two. P की जगह पर हम क्या लिख देंगे, पी की जगह पर हम लिख सकते हैं टू आर, तो टू आर आ गया, इसका भी है स्क्वायर और अपॉन में क्या है टू। उसके बाद क्या करना है आपको, टू का स्क्वायर क्या होता है, टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर, आर का स्क्वायर क्या हो जाएगा आर स्क्वायर और अपॉन में क्या है टू। अब इस टू से इस फोर को कैंसिल करते हैं तो टू बार ये चला जाएगा, तो क्यू स्क्वायर इक्वल टू क्या आ गया टू आर स्क्वायर। अब ये टू आर स्क्वायर के मल्टीप्लीकेशन में इधर आएगा तो डिवीजन में आ जाएगा, तो आप लिख दोगे Q square upon two equal to क्या हो गया आर स्क्वायर. अब यहाँ पर टू किसको डिवाइड कर रहा है, क्यू को, जैसे यहाँ पर टू किसको डिवाइड कर रहा था पी स्क्वायर को, ऐसे यहाँ पर क्यू स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है। तो यहाँ पर आप लिखोगे here Q square is divisible by two, then Q is also divisible by two, Q is also divisible by two. मतलब क्यू स्क्वायर को अगर टू डिवाइड कर रहा है तो क्यू को भी डिवाइड कर रहा होगा, जैसे मैंने जो चीज यहां पर समझाई थी। अब इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि पी और क्यू दोनों को ही डिवाइड करने वाला कौन है, टू है, मतलब टू कॉमन फैक्टर है। लेकिन हम यहाँ पर क्या कह रहे थे कि दोनों का कॉमन फैक्टर वन है, तो दोनों बात तो सही हो नहीं सकती, या तो वन ही कॉमन फैक्टर होगा या टू ही कॉमन फैक्टर होगा। तो ये हमारा आंसर गलत क्यों आ रहा है, ये गलत इसीलिए आ रहा है क्योंकि हमने √2 जो था वो कैसा नंबर मान लिया था, रेशनल नंबर मान लिया था, जबकि √2 होता कैसा है, इरेशनल। तो अब हम यहाँ पर लिखेंगे कि हमसे गलती हो गई और √2 जो है वो रेशनल नंबर नहीं होता है, वो इरेशनल नंबर ही होता है। एक तरीके से ये चीज हमको लिख देनी है। तो अब जो मैं लाइन लिखूंगा वो लाइन आपको बिल्कुल ध्यान से रट लेनी है एक तरीके से कि now we can say that, कि हम ये कह सकते हैं P and Q have two as common factor, दोनों का कॉमन फैक्टर क्या है, टू है, ठीक है। लेकिन but P and Q are coprimes, P और क्यू कैसे नंबर थे, पी और क्यू तो को प्राइम्स थे, मींस उनका जो एच सी एफ था, उनका जो कॉमन फैक्टर था वो तो वन था। तो इस वाली लाइन में तो हम कह रहे हैं कि कॉमन फैक्टर टू है, क्योंकि ये चीज हमने यहाँ पर प्रूव कर दी कि पी को भी, अ, टू डिवाइड कर रहा है और क्यू को भी टू डिवाइड कर रहा है। और यहाँ पर हम ये कह रहे हैं कि पी और क्यू जो है वो को प्राइम है, मतलब दोनों को बस वन डिवाइड कर सकता है। तो या तो यही बात सही होगी या ये बात सही होगी, दोनों बात तो सही नहीं हो सकती कि एक ही नंबर को टू भी डिवाइड कर रहा है और वन भी डिवाइड कर रहा है। तो ये हमारी गड़बड़ क्यों आई, इसके लिए आप क्या लिखोगे, अब ये जो लास्ट की दो तीन लाइन है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इन्हीं पर ही आपको नंबर मिलेंगे। हम यहां पर लिखेंगे दिस कॉन्ट्राडिक्शन, इसी के नीचे लिख देना आपको, this contradiction arises बिकॉज़ मतलब ये गलत बात इसलिए आई है क्योंकि हमारा जो एजम्पशन था मतलब जो चीज़ हमने मानी थी, और क्या माना था कि रूट टू कैसा नंबर है? Rational number. Our assumption that root two is a rational number, हमने रूट टू को रेशनल नंबर मान लिया था, वही क्या है? वही गलत है, हमने गलत चीज मान ली है, इसीलिए हम कह सकते हैं कि हमसे गलती हो गई। और रूट टू कैसा नंबर था? रूट टू रेशनल नहीं था, इरेशनल ही था। ठीक है, ये होता है कॉन्ट्राडिक्शन मेथड, जिसके अंदर हम गलत बात को मानकर चलते हैं कि रूट टू कैसा नंबर है, रेशनल, बल्कि हमें प्रूव क्या करना था, रेशनल, इरेशनल। तो हमने ये चीज गलत मान ली, इसीलिए हमारा यहाँ पर ये गलत आया कि Q और P जो है उन दोनों का कॉमन फैक्टर क्या है, टू, बल्कि कॉमन फैक्टर था क्या, वो तो वन ही था। ठीक है, और ये वाली जो लाइन है, ये दोनों लाइन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये दोनों और यहाँ पर ये जो दोनों मैंने आपको लिखवाई है। बस इसी के ऊपर बेस्ड आपका नेक्स्ट एग्जाम्पल है। उसके अंदर क्या है, यहाँ पर रूट थ्री दे दिया है। रूट थ्री के अंदर क्या करना है, यहाँ पर थ्री ले लेना है तो थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पर फिर आ जाएगा P square is divisible by three, P is also divisible by three. फिर यहाँ पर क्या आ जाएगा, अपॉन में थ्री, यहाँ पर थ्री आर आ जाएगा। फिर इसी तरीके से लिख देंगे और वहां पर लास्ट में क्या आ जाएगा कि पी और क्यू का कॉमन फैक्टर थ्री है, बिल्कुल सेम है। और फिर एक्सरसाइज के अंदर दे रखा है रूट फाइव का, बिल्कुल सेम वही होना हमारा। ठीक है, तो अब हम देखते हैं इसका एग्जाम्पल। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम इसका ये वाला एग्जाम्पल करेंगे। फिलहाल आप रूट टू को इरेशनल कैसे करते हैं वो चीज कर लो। वैसे आप समझ गए होंगे रूट थ्री भी कैसे करना होता है। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लेना।